हेलो अस्सलाम वालेकुम, this is Mohammad Abeer. उम्मीद आप लोग सब खैरियत से होंगे। I know I been away for a week or so. Obviously Ramzan है, रमज़ान में सबके शेड्यूल जो हैं, सबकी टाइमिंग जो है वो आउट हो जाती हैं। सुबह उठना, ज़ाहिर सी बात है, रोज़ा रखना, तो वो लंबा सारा हिसाब किताब हो जाता है। इस वजह से शेड्यूल आउट होने की वजह से रमज़ान में मैं कोशिश करता हूँ कि अपना कंटेंट कम बनाऊँ और रमज़ान के बाद जो रेगुलर कंटेंट मेरा डेली बेसिस पे वो इंशाल्लाह आना शुरू हो जाएगा। और मार्केट के कुछ हम एनालिसिस कर लेते हैं प्रीवियस वीक, मार्च के स्टार्टिंग वीक से और रमज़ान के अंदर मेजॉरिटी हमेशा हमने ये रिचुअल देखा है कि मार्केट की जो एक्टिविटी है वो कम हो जाती है। और मैंने हमेशा ये चीज़ रियलाइज़ कराई है, मैं अपनी कम्युनिटी जो मेरे साथ इतने अरसे से जुड़ी हुई है उनको भी पता है कि रमज़ान के मंथ के अंदर मैं बहुत कम investment या ट्रेडिंग्स वगैरह करता हूँ because, और उसी तरह अपनी कम्युनिटी को गाइड करता हूँ because कोशिश ये होनी चाहिए कि रमज़ान में ऑब्वियसली जितना ज़्यादा हम तरीके से रमज़ान को गुजार सकें, की अहमियत को फुलफ़िल कर सकें, वो ज़्यादा ज़रूरी है। मार्केट का अपना एक रिचुअल है, मार्केट के अंदर एक्टिविटी स्लो डाउन हो जाती है क्योंकि टाइमिंग बहुत शॉर्ट होती है, टाइम फ्रेम मार्केट का कम हो जाता है और वॉलेटिलिटी भी उसी हिसाब से जो है वो कम हो जाती है मार्केट के अंदर। तो उस पर जायज़ा लेते हैं फर्स्ट वीक से अभी तक मार्केट की क्या सिचुएशन है टेक्निकली, उसको हम देखेंगे। uh, और मज़ीद जो नेक्स्ट वीडियो अभी आने वाली है उसके अंदर हम वीकली बेसिस पे कौन से स्टॉक्स हैं जो डिस्काउंटेड हैं या मंथली बेसिस पे जो स्टॉक्स हैं वो डिस्काउंटेड हैं, उनको मैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह डिस्कस करूँगा। That being said, इसके अलावा uh, जो अपकमिंग इस मंथ रिमेनिंग डेज में जो बोर्ड मीटिंग्स हैं उनके ऊपर डिस्कशन होगा, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। I hope कि उसके अंदर आपको आपकी रेलेवेंट जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको मिल जाएगी। तो स्क्रीन पे चलते हैं। स्क्रीन पे चलने के बाद सबसे पहले हम देखते हैं कि इस वक्त मार्केट के अंदर आज की जो हमारे पास क्लोजिंग है as of on twenty March twenty twenty four, वो बेसिकली क्या है। तो as you all can see कि लास्ट वीक और सो मंथली बेसिस पे जिस तरह के मैं कंटिन्यूसली इस चीज़ को रिकमेंड कर रहा था कि मार्केट के अंदर करेक्शन होगी, इंडेक्सेस करेक्शन लेंगे because Feb के मंथ में भी मार्केट ने अच्छा रिटर्न दिया था। पोस्ट क्लोज मार्केट जो पोस्ट हमारे पास इलेक्शन के बाद वॉलेटिलिटी थी, उसके बाद फिर ये कि मार्केट ने अपने अच्छे मूव्स बनाए थे। तो overall K S E hundred index right now stands at sixty five thousand seven thirty one mark और तकरीबन हंड्रेड सेवेंटी मिलियन की वॉल्यूम आज हमने देखी। जो वीकली बेसिस पे वॉल्यूम हमें नज़र आ रहा है, एवरेज जो नज़र आ रहा है वो हंड्रेड थर्टी टू मिलियन का एवरेज है, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि रमज़ान की वजह से इस वक्त trading एक्टिविटी मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा कम हुई हुई है और जो इन वॉल्यूम है, इनपुट है, वो भी बहुत ज़्यादा कम है, which means के कैश की जो रिवॉल्वमेंट इन्वॉल्वमेंट है मार्केट के अंदर वो इस वक्त हमें कम नज़र आ रही है। के एम आई ऑल पे अगर हम नज़र डाल लें तो K M I all right now stands at thirty one thousand one hundred eighty nine index points mark, जो कि अभी तकरीबन थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास से अभी अपनी करेक्शन लेता हुआ हमें नज़र आ रहा है। और इसका भी जो वीकली बेसिस पे हमारे पास एवरेज वॉल्यूम बेसिकली चल रही है वो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के सामने, that is hundred sixty one million, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि इस वक्त मार्केट में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एक्टिविटीज़ नहीं है। शरिया कंप्लाइंट स्टॉक्स की अगर हम बात कर लें कि आज के दिन या ओवरऑल वैसे सेक्टर वाइज इस वक्त सबसे ज़्यादा मोमेंटम क्यों अच्छा है, because हमें पता है कि अठारह मार्च को जो है वो हमारे पास बोर्ड monetarypolicy की मीटिंग थी और उसमें स्टेटस को रखा गया, जो कि इंडिकेट करता है कि स्टिल banks जो नेक्स्ट monetarypolicy की मीटिंग है S B P की अगर हम मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग के कैलेंडर की अगर हम बात कर लें तो हमारे पास अप्रैल के last week, second last week में हमारे पास as far as I remember last week की अगर हम बात करें ट्वेंटी नाइन अप्रैल को हमारी नेक्स्ट मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो हमारे पास निकल कर आएगी। तो let's see, देखते हैं कि अप्रैल ऑनवर्ड्स, कंसिडरिंग अप्रैल मई जून तीन महीने रह जाएंगे हमारे फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने में, तो क्या State Bank of Pakistan monetary policy में अपनी ईजिंग लाते हैं, इंटरेस्ट रेट को कम करते हैं नहीं करते, वो हमें देखना बाकी। लेकिन मंडे को हमारे पास ये कि ट्यूसडे वाले दिन अनाउंसमेंट हुई कि भाई स्टेटस को है और मार्केट ने उसको इतना ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं किया because obviously बात है इंडस्ट्रीज़ जब इंटरेस्ट रेट कम होते हैं उसके ऊपर भी इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगा कि प्रोज एंड कॉन्स क्या है। जब इंटरेस्ट रेट बड़ा होता है तो प्रोज एंड कॉन्स क्या होते हैं, या इंटरेस्ट रेट कम होता है तो इंटरेस्ट प्रोज एंड कॉन्स क्या होते हैं इंडस्ट्री के लिए। तो ओवरऑल अभी भी हम देख सकते हैं कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर, कमर्शियल बैंकिंग सेक्टर के अंदर हमें पॉजिटिव मोमेंटम इस वक्त नज़र आ रहा है और वीकली बेसिस पे जो है वो काफ़ी अच्छी बाइंग जो है वो अगर हम कंटिन्यूसली बाइंग देखें for the last ten days और सो लास्ट फिफ्टीन डेज अगर हम हिसाब किताब उठा लें तो हम देख सकते हैं कि foreign investors have been net buyers of U S four point sixty million in the last ten days, which indicates कि फॉरेनर्स अभी भी हमारी मार्केट पे थोड़ा भरोसा कर रहे हैं, कंसिडरिंग कि अगर इंटरेस्ट रेट कम होते हैं और आगे जाके इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से इंडस्ट्री प्रॉस्पर करती है तो ऑब्वियसली मार्केट में मार्केट में और तेज़ी आ सकती है। तो ये हम ज़रूर देखेंगे, फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि भाई फॉरेन कॉर्पोरेट्स ने लास्ट टेन डेज में तकरीबन चार अशारिया साठ मिलियन डॉलर्स की बाइंग करी है, लेकिन वो बाइंग किस सेक्टर में करी है तो हम क्लियरली देख सकते हैं कि कमर्शियल banks में foreign corporates have been net buyers, तकरीबन five point four five million की जो है वो यहाँ पे बाइंग हमें नजर आ रही है। Then come cements two point three four million, again summer season आ रहा है, समर सीजन में हमारे सीमेंट कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी अगर रिज्यूम होती है तो ऑब्वियसली कंपनीज को फ़ायदा होगा जो अभी से वो कंटिन्यूसली जमा करके रख रहे हैं। और टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन की अगर हम बात करें तो फॉरेन कॉर्पोरेट्स हम देख सकते हैं they are the net buyers in these top three sectors. और अगेन लोकल इन्वेस्टर्स की बात कर लें तो लोकल इन्वेस्टर्स भी कमर्शियल बैंक के अंदर और for example sorry right side पर अगर हम देखें फोर पॉइंट सिक्सटी मिलियन के ऑब्वियसली नेट सेलर्स हैं और सबसे ज़्यादा अगर सेलिंग हमें नज़र आ रही है तो कमर्शियल बैंक में नज़र आ रही है, then come cement में ऑब्वियसली हैंड ओवर किया जा रहा है फॉरनर्स को। लेकिन ओवरऑल अगर मैं डे ऑन डे बेसिस पे बात कर लूँ तो हमारे पास uh, ये ज़रूर इंडिकेशन है कि जो इंडिविजुअल्स हैं, लोकल इंडिविजुअल्स हैं, uh, मैं और आप हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, ये अच्छी बात है कि जब मार्केट बढ़ी हुई होती है वहाँ पे प्रॉफिट टेकिंग करते हैं, मार्केट जब गिरी हुई होती है, डिस्काउंटेड होती है तो वहाँ पे बाइंग की जाती है। तो ये अच्छी इंडिकेशन हमें ज़रूर नज़र आ रही है। टेक्निकल बेसिस पे बात कर लें, मैंने पहले भी कहा था कि मार्च के मंथ में जो इंडेक्स है वो मोस्टली रेंज बाउंड रहेगा, तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव या नेगेटिव एक्टिविटी जो है वो उस पर नहीं करेगा, नज़र ज़्यादा नहीं रखेगा या एक्सपेक्टेशन नहीं रखेगा। Since making a high of around sixty six thousand one ninety three जो इसकी मेजर रेजिस्टेंस जोन, अभी रेजिस्टेंस जोन में ही इंडेक्स हमारा इस वक्त चलता हुआ नजर आ रहा है। Then uh, ये हम अगर बात करें तो फोर्थ मार्च को इस मंथ की स्टार्टिंग में फोर्थ मार्च को इसने करेक्शन लेना शुरू की थी, मेड अ हाई, उसके बाद इसने यहाँ पे हमारे पास करेक्शन ली, इलेवन मार्च को इसने करेक्शन ली, came back down, tested sixty three thousand eight hundred fifty nine, इस रेंज की जो सपोर्ट है इसने अपनी सपोर्ट को टेस्ट किया, then bounce back up again from twenty days and fifty days moving average. और उसके बाद अभी अगर हम देखें तो हमारे पास आज की जो क्लोजिंग है कैंडल की, वो बहुत छोटी सी स्मॉल सी जो है वो हमें डोजी स्टार की जो है वो कैंडल हमें यहाँ पे नजर आ रही है, which indicates कि there is a possibility कि दोनों तरफ जो है वो ट्रेंड जा सकता है, यहाँ से पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, वो अब हमें रेगुलर बेसिस पे मॉनिटर करना होगा। तो that being said, volume का जायजा ले लें तो वॉल्यूम हम देख सकते हैं कि डे ऑन डे बेसिस पे लास्ट डे की अगर हम बात करें ट्यूसडे, तो उससे हमें बढ़ती हुई नजर आ रही है। मैकडी के इंडिकेशन देख लें कि मैकडी का इस वक्त क्या ट्रेंड है डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, तो वो हमें यहाँ से इंडिकेट कर रहा है कि भाई डेली बेसिस पे थोड़ी बहुत पॉजिटिव मोमेंटम दोबारा अपना ट्राई कर सकता है इंडेक्स, लेकिन ओवरऑल अगर हम बात करें तो अभी बहुत सर्टेन कोई ट्रेंड डायरेक्शन हमारे पास नहीं है। आर एस आई की बात करें डेली टाइम फ्रेम में, since since correcting itself fifty percent, दोबारा सिक्सटी परसेंट एंड अबव यहाँ की इंडिकेशन हमें दे रहा है, which indicates कि आगे आने वाले दिन में there is a possibility के मार्केट बुलिश अपनी स्ट्रेंथ जो है वो दोबारा टेस्ट कर सकती है और <clears throat> six thousand one hundred या sixty six thousand two hundred के लेवल को दोबारा रीटेस्ट कर सकती है। अगर उसको तोड़ती है तो फिर अपने एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल को, जो मैं पहले भी हाईलाइट कर चुका हूँ, वो हमें फिर मार्क करते हुए और टेस्ट करते हुए हो सकता है कि फिर मार्केट नजर आए, जो कि हमारे पास सिक्सटी सेवन थाउजेंड का मेजर इंडेक्स पॉइंट है, जो अभी तक के हमारे इंडेक्स का हिस्टोरिकल लेवल है। That being said, जैसे कि मैंने कहा कि अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे कौन सी कंपनीज ओवर सोल्ड हैं, ओवर बॉट हैं, क्या रिटर्न दे चुकी हैं, उसको हम जायजा लेंगे। ओवरऑल वैसे अगर हम बात करें तो since sustaining twenty two percent interest rate हम banks में दोबारा पॉजिटिव मोमेंटम देख सकते हैं देख सकते हैं। uh, इसके अलावा कुछ कंपनीज हैं जिनकी अनाउंसमेंट इस वीक आई हैं, उसको भी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह डिस्कस करूंगा। बोर्ड मीटिंग्स हैं, अगेन बोर्ड मीटिंग्स पे नज़र रखें, क्योंकि हो सकता है इस लिस्ट के अंदर कुछ कंपनी ऐसी हो जिसके अंदर आपकी investment हो, तो उसी हिसाब से जो है वो अपना स्ट्रॉन्ग डिसीजन लें। So until next time, twenty ninth April तक जो है वो अब देखते हैं कि हमारे पास अब monetarypolicy सस्टेन जो कर रही है तो वो आगे हमारे मार्केट को क्या करती है, क्या यहाँ से मजीद पॉजिटिव इंडेक्स हमारा uh, इस वीक के एंड तक क्या सिक्सटी सेवन थाउजेंड को टेस्ट करने जा सकता है, या नेक्स्ट वीक हमारे पास रोल ओवर वीक होगा तो मार्केट में क्या करेक्शन आएगी, मार्केट में दोबारा सेलिंग नजर आती है, वो अभी देखना बाकी है। अगेन uh, जैसे कि मैंने कहा रमज़ान है, रमज़ान में ऑन एंड ऑफ जो है वो कंटेंट आ सकता है, बट कोशिश ये होगी इंशाल्लाह, जिस तरह आपको पता है कि रमज़ान के बाद अपना जो रेगुलर कंटेंट है उसको रिज्यूम करूँगा इंशाल्लाह। तो thank you so much for all, thank you so much so much for watching and keep supporting the channel. Thank you so much. Until next time, this is Mohammad Abeer signing off. Take care. Allah Hafiz.